दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं ACCL के बारे में। दोस्तों ACCL का मतलब होता है automatic change over with current limiter, यानी ये एक ऐसा डिवाइस है जो कि एक Automatic Changeover की तरह काम करता है और इसके अंदर एक एडिशनल फीचर है जिसे हम लोग Current Limiter का फीचर कहते हैं। तो इसके बारे में हम लोग आज डिटेल में जानने वाले हैं। दोस्तों, इस तरह के Changeover का इस्तेमाल हम लोग Single Phase loads के लिए करते हैं, पर, पर थ्री फेज loads के लिए भी Changeovers आते हैं। और इंडस्ट्रीज़ में जहाँ पे लोड कंजप्शन ज़्यादा होती है, जैसे बैंक्स हो गए या कोई मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हो गया, तो वहाँ पे स्पेशल ASTS यानी ऑटोमेटिक सोर्स ट्रांसफ़र सिस्टम इस तरह के पैनल्स को डेवलप किया जाता है। बट कम लोड पे या फिर डोमेस्टिक loads में हम लोग इस तरह के मॉड्यूलर डिवाइसेस या छोटे डिवाइसेस का इस्तेमाल करके भी ATS system या फिर Automatic Changeover system बना सकते हैं। तो इसकी अगर इनपुट कनेक्शन की बात करें तो दो इनपुट कनेक्शन इसमें दिए जाते हैं। पहला है mains का, दूसरा है generator का। यानी अगर आपके पास दो अलग-अलग सोर्सेज हैं, जैसे एक इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड से सप्लाई आ रही है और दूसरा आपके पास generator से सप्लाई आ रही है, तो इस तरह से हम लोग दो अलग-अलग सोर्सेज की सप्लाई इसको देते हैं। और इन केस अगर आपका पावर फेलियर होता है या, या फिर इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की सप्लाई कट ऑफ हो जाती है, तो ऐसी कंडीशन में ये Changeover क्या करेगा, ऑटोमेटिकली लोड को generator पर शिफ्ट कर देगा, राइट। तो इसको हम लोग mains और generator दोनों की सप्लाई देते हैं। जब mains की सप्लाई कट होगी और generator ऑन होगा, generator की सप्लाई आ रही होगी, तो ये Changeover स्विच क्या करेगा, एक डिले के बाद ऑटोमेटिकली आपके लोड को generator पे कनेक्ट कर देगा। तो ये काम कैसे करता है इसको देखते हैं। सबसे पहले आप देखिए कि ये जो आइसोलेटर है, इस आइसोलेटर की मदद से मैंने mains के कनेक्शन दिए हैं। तो मैं mains ऑन करता हूँ। तो जैसे ही देखिए मैंने mains ऑन किया, यहाँ पे आपका जो लोड है वो चालू हो गया, लोड की सप्लाई ऑन हो गई है। अब mains ऑन है, इसका इंडिकेशन भी मुझे ACCL पे यानी इस Changeover स्विच पे देखने को मिल रहा है। दोस्तों, एक इंटरेस्टिंग चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस पे दो रेटिंग लिखी होती है। एक तो है मेन सप्लाई पे कितना करंट आप डाल सकते हैं और generator पे कितना करंट डाल सकते हैं। तो पर्टिकुलरली ये वाला जो मॉडल है इसमें अभी हम mains पे 30 एम्पेयर तक का लोड चला सकते हैं और generator पे 1.5 एम्पेयर तक का लोड कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप generator पे 1.5 एम्पेयर से ज़्यादा लोड कनेक्ट करेंगे तो ये ACCL automatically सप्लाई को कट कर देता है और यही फीचर है इसका Current Limiter फीचर। क्योंकि हाउसिंग इंडस्ट्रीज़ में या फिर किसी भी घर में हम generator पे एसेंशियल लोड ही चलाना चाहते हैं। Generator तो तभी चलेगा जब हमारा पावर सप्लाई कट होगा, और आप जानते ही हैं कि generator पे जो पावर का कॉस्ट होता है वो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के कॉस्ट से ज़्यादा होता है। इसीलिए, आ, ये रिक्वायरमेंट रहती है कि हम generator पे कम लोडिंग करें। और एक और कारण है कि जैसे हाउसिंग, आ, कोई बिल्डिंग है या कोई भी, कोई भी बड़ी बिल्डिंग है जहाँ पे बहुत सारे लोड कनेक्टेड हैं, अगर पावर फेलियर होता है तो उनको जो बैकअप सप्लाई है वो generator से दी जाती है। अब हर एक घर को एसेंशियल या नेसेसरी सप्लाई मिल सके तो generator की तो एक लिमिटेड कैपेसिटी होगी, इसलिए भी generator पे एक लिमिट कर दिया जाता है ताकि आप generator पे हैवी लोड ना चलाएं और सिर्फ एसेंशियल लोड चलाएं। तो यहाँ पे mains की कैपेसिटी अलग है और generator की कैपेसिटी अलग है। इसी में कुछ मॉडल ऐसे भी आते हैं जिनमें मेन और generator दोनों की कैपेसिटी बराबर भी हो सकती है। तो ये generator की जो साइड की रेटिंग है वो अलग-अलग रेटिंग में ये अवेलेबल होता है। थ्री फेज वाला जो मॉडल होता है उसमें हम लोग generator की सेटिंग को बढ़ा या घटा सकते हैं। यहाँ पे तो generator की सेटिंग फिक्स है, पर जो थ्री फेज़ वाला प्रोग्रामेबल मॉडल होता है तो उसमें हम लोग generator की सेटिंग को बढ़ा या घटा सकते हैं। अब इसकी वायरिंग को थोड़ा सा समझते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए कि ये जो ये वाला जो आइसोलेटर है, यहाँ ये किसकी सप्लाई दे रहा है, ये generator की सप्लाई दे रहा है। तो यहाँ पे generator का फेज़ और न्यूट्रल आ रहा है, जो कि आइसोलेटर के बाद मैंने किसको दिया है, यहाँ पे ACCL के generator वाले टर्मिनल पे दिया है। जबकि दूसरा जो आइसोलेटर हमारे पास है, वहाँ पे हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की सप्लाई आ रही है। उस इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की सप्लाई हमने ACCL के mains वाले इनपुट पे दी है। तो इस तरह से हमारे इनपुट वाले पार्ट हो गए। जबकि इसके आउटपुट साइड देखें तो आउटपुट साइड में यहाँ पे हमने load को कनेक्ट किया है, तो सिंपल सिंपल load का कनेक्शन ऐसा है। दोस्तों इसकी वायरिंग को समझ लेते हैं। तो ये वाला जो आइसोलेटर है, इस आइसोलेटर पे मैंने क्या किया है, generator की सप्लाई इस आइसोलेटर की मदद से दी है। तो आप देखिए generator का फेज़ और न्यूट्रल हमने इस आइसोलेटर की मदद से ACCL के generator वाले टर्मिनल पे दिया है। जबकि ये वाला जो आइसोलेटर है, इससे हमने mains की सप्लाई ACCL को दी है। और यहाँ पे जहाँ पे load लिखा है वहाँ उस साइड पे आउटपुट होता है ACCL का, तो वहाँ से हमने एक load को कनेक्ट किया है। अब अज्यूम कीजिए कि आपके mains की सप्लाई कट हो गई है। Mains की सप्लाई कट हो गई तो load ऑफ हो गया और थोड़ी देर के बाद generator ऑटोमेटिकली ऑन होता है, या फिर अगर manual generator होगा तो कोई जाके ऑन करेगा। तो यहाँ पे जैसे ही generator ऑन होगा उसका इंडिकेशन यहाँ पे देखने को मिलता है कि generator आपका ऑन हो गया। पर इसमें लगभग 10 सेकंड का डिले होता है और उस 10 सेकंड के डिले के बाद ये जो load है वो generator पे कनेक्ट हो जाता है। तो आप देखिए जो मैंने 10 सेकंड का डिले बताया, तो उस डिले के बाद load आपका generator पे कनेक्ट हो गया और अभी आपका load जो है वो generator पे चल रहा है। और यहाँ पे मुझे इंडिकेशन भी मिल रहा है कि मेरा जो load है वो generator पे ऑन है। अब अगर यहाँ पे अगर आप देखें तो generator पे कैपेसिटी है 1.5 एम्पेयर। अगर हम इस पर हैवी load लगा दें या फिर 1.5 एम्पेयर से ज़्यादा load generator साइड पे कनेक्ट कर दें तो यहाँ पे मुझे ओवरलोड का इंडिकेशन मिलेगा। और अगर आपने load कम नहीं किया तो ऑटोमेटिकली आपका जो ACCL है वो आपकी सप्लाई को कट ऑफ कर देगा। एक बार अगर आपका ACCL trip हो जाता है फॉल्ट पे तो आपको फिर रीसेट बटन प्रेस करना है। रीसेट प्रेस करने के बाद आपका ACCL दोबारा से काम करने के लिए रेडी होगा। ठीक है, तो इस तरह से तो इसकी नॉर्मल वर्किंग है। अब आप समझिए कि थोड़ी देर के बाद मान लीजिए सप्लाई दोबारा से आ गई, तो जैसे ही सप्लाई दोबारा से आएगी तो ये डिटेक्ट कर रहा है कि आपकी जो सप्लाई है mains पे आ गई है और इसने load को generator से हटा के दोबारा से mains पे कट कर दिया। दोबारा से देखते हैं, देखिए mains की सप्लाई कट हुई, तो mains की सप्लाई कट होती है तो load आपका एक डिले के बाद generator पे कनेक्ट होता है। तो यहाँ पे अभी load generator पे चल रहा है। ठीक है, अब पावर सप्लाई कट होने के थोड़ी देर के बाद अगर रिज्यूम हो गई यानी दोबारा से सप्लाई आ गई तो देखिए क्या होगा, तो load हमारा generator से कट ऑफ होके दोबारा mains पे कनेक्ट हो जाएगा। पर इसमें भी कुछ डिले रहता है। तो देखिए जैसे ही mains की सप्लाई आई थोड़ा सा डिले आया और हमारा जो load है वो अभी mains पे कनेक्ट हो गया है, राइट। तो आप generator की सप्लाई को कट ऑफ कर सकते हैं। तो ये था हमारा ACCL device, जो कि है बहुत सिंपल डिवाइस पर बहुत काम का डिवाइस है। इसका जो इस्तेमाल है हम लोग कहाँ पे किया जाता है, जनरली बिल्डिंग्स में किया जाएगा, जो नॉर्मल हाउसिंग बिल्डिंग्स हैं या फिर जो अपार्टमेंट्स होते हैं या फिर इस तरह के जो छोटे मोटे load हैं जहाँ पे ज़्यादातर जो यूज़र है वो Single Phase यूज़र हैं, तो ऐसी सभी एप्लीकेशन में इस तरह का ACCL या इस तरह का चेंज ओवर स्विच यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं अगले वीडियो में।